नमस्कार बहुत स्वागत है आपका सुभा उठकर दर्वाजा खोलते ही क्या करी ऐस घर के महलाएं ऐसा काम कि जीवन में कभी कोई परिसानी ही ना आए अर्थिक तंगी ना रहे जी हाँ दोस्तों कुछ ऐसे काम होते हैं जो सुभा सोकर उठने के बाद दर्वाजा खोलते ही मुख्य दर्वाजा आप कुछ ऐसे काम करें जिनको करने से आपको तरक्की पाने से कोई नहीं रोक सकता हलांकि आपको सुभा थोड़ा अजीब लगेगा लेकिन यह सच है घर में जो आपका मुख्य दर्वाजा होता है उसका काफी महथ्व है जैसे हमारे बास्तू सास्त में भी कहते है बादकी पूरे घर का दर्वाजा चैए---- जैसा भी हो लेकिन घर का मुख्य दर्वाजा तमाम दर्वाजा से सबसे बढ़ा और दो पल्ले वाला होना चाहिए यानि सिंगल पल्ला का दरवाजा नहीं होना चाहिए ये भी बहुत बड़ा वास्तु दोस लगता है और दूसरी बात हमेशा ही अपने मुख्य दरवाजे को साफ सुत्रा बनाए रखना चाहिए क्योंकि घर में जो मुख्य दरवाजा होता है वहीं पर से तो मालक्ष में आएंगी न तो बास्तु सास के अनुसार घर का मुख्य दरवाजा सही इस्तिती में सही दिसा में भी होना चाहिए जो आपके जीवन में सुख, सांती और सम्रिद्धी लाता है तो दोस्तों चाहिए आप कैसा भी घर बनाए हो कैसा भी दरवाजा हो लेकिन इसी में एड़ेस्ट करना होता है क्योंकि घर तो लोग एकी वर बनाते हैं बार बार तो बनाते नहीं है अब चलिए हम ये बतलाएं कि महिलाएं घर की दरवाजा खोलते ही क्या काम करें कि जीवन में परिशानिया कम और खोसियां ज़्यादा आए घर की महिलाएं सुभा सोकर उठने के बाद अपने मुख्य दरवाजा के दोनों चौकट में थोरा थोरा जल जरू डालें और ये जल अगर गंगा जल हो तो अतियुत्तम है वरना आप पूजा वाले लोटा में कोई भी जल रख सकते हैं आप रात में ही इस जल को संभाल के रख लें ऐसे जगह में कि सोकर उठने के बाद आप दोनों साइट चौकट में डाल दें थोरा थोरा डालना है इससे घर की पवित्रता बनी रहती है और सुक सम्रिदी भी आती रहती है दोस्तों दूसरी बात सनी बार और रभी बार के दिन ये उपाया को करना है वैसे तो आप घर के बाहर, मुख्य दर्वाजे के बाहर आपका जहां द्वार होगा वहाँ तो झाडू लगवाते ही होंगे, पानी से साप करवाते होंगे, हर कोई कराता है लेकिन क्या आपको पता है? सनी भार और अभी भार के दिन जाडू लगाने के पहले दो बाल्टी पानी डाल दे या दो मघी डाल दे फिर जाडू लगाए यानि जाडू पहले नहीं लगाना है पहले पानी डाले फिर जाडू लगाईए सनी बार और अभी बार के दिन ये उपाय जरूर करें आप चाहें तो नित्ते दिन भी कर सकते हैं क्योंकि ऐसा कहा जाता है हमारे सास्त्रों में ऐसा वर्णित है अगर कोई ब्यक्ति आपके उपर जादू, टोना, टोटका किया है तो वो वापस उसी के पास चला जाएगा और मा लक्षमी आपके घर रहेंगी दूसरी बात आप अपने घर के दर्वाजे पर पीला, लाल, मरून इस कलर का पेंट करवा सकते हैं या पेंटिंग बेगर लगा सकते हैं लेकिन याद रखिएगा सो समझकी कीजिएगा किसी बास्तूबित से अच्छे से सला लेकर हम बात कर रहे हैं ये तो हमने बतलाया जाडू लगाने के पहले आप घर में पोच्छा भी लगवाते ही होंगे तो घर में पोच्छा जो लगवाते हैं सिर्फ ब्रस्पती बार का दिन छोड़ कर बाकी सारे दिनों में नमक मिले हुए पानी से पोच्छा लगवाईए और याद रखिएगा ब्रस्पती बार के दिन नहीं लगाना है अगर आप इस नमक मिलेवे पानी में एक चुटकी हल्दी भी डाल देते हैं तो आपका ब्रस्पती भी मजबूत होगा और घर में लक्षमी आसानी से आएंगी दोस्तों आप अपने मुख्य दर्वाजे पर हम मुख्य दर्वाजे पर ही आते हैं क्यों प्रण्धल में बांद बांद कर बंदनबार खुद भी तियार कर सकते हैं उसे बांद दे और हर सोंबार को इसे चेंज करें पहले वाला निकाल के बाहर डाल दे इनिमर लोग जानवर लोग खा लेगा कोई दिकत नहीं है ऐसा करने से आपके जो घर में आप लोग रहते है स्वास समस्या नहीं होगी और ब्रहस्पती बार के दिन अगर आप धन चाहते हैं तो ब्रहस्पती बार के दिन असोग के पत्तों का बंदन बार लगाएं ठीक उसी प्रकार असोग के पत्तों का बंदन बार लगाने से धन की कमी नहीं रहती है और सोंबार के दिन आम के पत्तों का बंदनवार लगाने से स्वात समस्या कभी परिसान नहीं करती है आप चाहें तो सोंबार के दिन आम के पत्तों का बंदनवार लगा लें गुरुबार के दिन असोग के पत्तों का लगा दें और ऐसे ही चेंज करते रहें ये भी उत्म रहेगा दूसरी बात गनेज जी की तस्वीर अपने मुख्य दर्वाजे पर जरूर लगाए लेकिन लगाएंगे कैसे बाहर की ओर से गनेज जी नहीं लगाईएगा क्योंकि गनेज जी के पीठ में दर्डरता का आवास होता है और दर्डरता अगर आपके घर के अंदर आ गई तो बहुत परिसानी होगी इसलिए जब भी लगाईए मुख्य दर्वाजे की अंदर की ओर से दर्वाजे के ठीक उपर गनेज जी की तस्वीर लगाईए जैसे कि उनका पीठ बाहर की ओर हो अभी बहुत सारे लोग क्या करते हैं मुख्य दर्वाजे पर टाइल्स लगा लेते हैं गनेज जी लक्षमी जी के कि उनकी पीठ अंदर की ओर चलिया ही बाहर से लगा दिये ऐसा आप मत कीजे अगर है तो फिर आप तो तोड़ना नहीं है इसलिए अंदर की ओर से भी एक गनेज जी चिपका दे ये उत्तम रहेगा अपने घर में पूरे घर में जहां तहां देपताओं की तस्वीर ना टांगे एक पुजास्थान वना है उत्तर पुर्व कोना में वहीं पर देपताओं का निवास रहने दे और अपने घर में बिना मतलब के पेंटिंग भी ना टांगे हिंसक जानबर के डूपता हुआ जहाज है ताज महल है नटराज है इस टाइब के में पेंटिंग टांगे ना ही जरने का पेंटिंग लगाईएगा वरना पैसे आपके जरने की पानी के तरही बहने लगेगा ये तो हो गई अब हम आपको आगे की बात बताते हैं आप अपने मुख्य दरबाजे के दोनों साइट स्वस्तिक जरूर बनाईए ज्यादा बड़ा नहीं बनाना है नौंगुल से छोटा ही रहे सुन्दर सा खुबसूरत सा बनाईए और बनाएंगे कैसे तेल सरसों का तेल में सिंदूर मिक्स करके भी बना सकते हैं और घी में भी सिंदूर मिक्स करके आप बना सकते हैं स्वस्तिक बनाईए और स्वस्तिक के दोनों साइट दो खड़ी रेखा हैं जरूर डालिएगा यह लक्षमी को बांधती है अगर आपने यूही सिर्फ खुला छोड़ दिया स्वस्तिक को तो फिर स्री आपके घर में नहीं रहेंगी इस बात का ध्यान रखिएगा मुख्य दरवाजे के चोखट के ठीक ऊपर बीचो बीच हल्दी और चावल चावल जो आपके घर में नकारात्मक उरजाएं प्रवेस नहीं कर पाएंगी इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा अगर आपके घर के दरवाजे के पास कहीं जगह है तो वहाँ पर तुलसी का पौधा या फिर बेली चमेली का पुस्त तो आप जानते ही होंगे तो उसका पौधा आ लगाईए ऐसा करने से आपके घर में बीमारियां भी नहीं होंगी और खुसियां भी आएंगी भर भर कराएंगी एक बात का ध्यान रखिएगा और हमेशा ही में गेट को दम साफ सुथरा रखिएगा अगर आपके घर के बांडरी वाल के दरवाजे के बाहर जगह है तो आ पुसियां आती चली जाए समी का ब्रिक्ष कभी भी घर के अंदर लगाना हो तो अपने मुख्य दरवाजे के बाहर बाएं साइड लगाईएगा इस बात का ध्यान रखिएगा और नियमित रूप से सर्सों का तेल का दिया जलाते रही है अगर आपके घर में पीपल का पे कहीं दिवाल में कम से कम पुर्व साइट तो भूल कर भी पीपल का प्रिक्ष ना आने दे ना ही चाया पढ़ने दे वरना आपका घर दूसीत हो जाएगा और जीवन की खुसियां कहीं न कहीं धीरे-धीरे समाप्त होती चली जाएगी अपने घर में मनी प्लांट जरूर लगाईए और ये मनी प्लांट लगाईएगा दक्षिन दिसा में धन की बरकत होती है एक बात का ध्यान रखेगा मिट्टी में मत लगाईएगा जब भी लगाईए गमले में मिट्टी भर कर लगाईए डारेक्ट चमीन में मत लगाईए यह अच्छा नहीं होता और मनी प्लांट को कभी किसी पेड़ का सहारा लेने मत दीजिएगा जैसे ही किसी दूसरे पेड़ पर यह मनी प्लांट चड़ेगा पत्ते बड़े होते चले जाएंगे और बड़ा पत्ता वाला मनी प्लांट अपने आप में दोस देने वाला होता है तो इन चीजों से बचिए छोटा पत्ता का ही मनिपलंट अच्छा होता है दोस्तो हमने आपको बतलाया था मुख्य दरवाजे के अंदर की ओर से गनेश जी की तस्वीर लगाने एक और बात करनी है आपसे ये जो तस्वीर आप लगाईएगा उसमें तीन मोर पंक तस्वीर के ठीक उपर में लगा दीजिएगा डंठल अंदर की ओर से कर दीजिएगा तीन मोर पंक याद रखिएगा ये बास्तु दोस्ट पूरे घर का बास्तु दोस्ट को समाप्त करने के लिए काफी होता है अपने डाइनिंग एरिया में भी आप एक मोर पंक का जरूर अस्थान दीजिए ताकि किसी का बुरी नजर आपके घर पर ना पड़े और आपका जीवन खुसियों से भरा रहे हम आपसे विदा लेते हैं अगर वीडियो पसंद आता है वीडियो से लाब होता है तो प्लीज लाइक कर सब्सकाइब करना मत भूलिएगा और कोई अगर ओसे विदा है तो आप कमेंट कर सकते हैं धन्यवाद फिर मिलेंगे हर हर महादेव